आगे बढ़ते हैं जैसे जैसे मई महीने के दिन गुजरने लगे हैं वैसे वैसे प्रदेश में गर्मी के अपने तेवर ठीके हो चले हैं दोपहर बाद घरों से बाहर निकलना भी लोगों के लिए दूबर हो गया है गलियों और सडकों पर अगोशित कर्फियू सा नजारा दिखाई दे रहा है तो कहीं भारत पाक सीमा पर तपते टीले अंगों अंगारों की तरह भबक रहे हैं इसे पर रिपोर्ट देखिएगा चिल्चिलाती धूप अंगारों सी धेकती सडकें और लू के थपेड़े पूरी मरुधरा इस समय भीशन गर्मी की चपेट में हैं प्रदेश में पढ़ रही भीशन गर्मी ने हर किसी की परेशानी बढ़ा दिये पश्चिमीर राजस्तान के बीकानेर में सूर्य देवता के रौतर रूप ने लोगों के पसी ने छुड़ा दिये इसके अलावा हीट वेव का भी खासा असर देखा जा रहा है मौसम विभा की ओर से इस संबन्द में अलर्ट भी चारी किया गया है भीशन गर्मी में बीकानेर नगर निगम की ओर से बढ़ते तापमान को देखते हुए शेहर के मुख्यमार्गों पर पानी का छिड़काव करवाया जा रहा है जिससे लोगों को राहत मिल सके मई में बढ़ती गर्म पर भी सन्नाटा पसरा नजर आ रहा है दिन में पढ़ने वाली भीशन गर्मी का असर देर रा तक महसूस किया जा रहा है वहीं तेज गर्मी के बीच आमजन की दिन चर्या में साप तोर पर बदलाव देखा जा रहा है लोग बहुत जरूरी काम होने पर ही लूके थपेडो से बचने के लिए मूँ को ढखकर और दुपट्टा ओड करी बाहर निकल रहे हैं गर्मी से बचाओ के लिए लोग पार्क में छायादार पेडों का सहारा ले रहे हैं तो वहीं शीतल पेय पदार्थ पीकर गर्मी का असर कम करने की कोशिश की जा रही है गन्ने का जूस, न शेहर क्या देखें हर मंजर में जाले पड़ गए ऐसी गर्मी है कि पीले फूल भी काले पड़ गए जी हां वीकानेर में भी आग उगलते सूरज ने हाल बेहाल कर दिये हैं सडकों और गलियों में एक तरह से विरानगी च्छाई हुई हैं लोगों की दिंचरिया पर भी अ बालू रेत में पापड़ रखते ही सिक रहा है आप समझेगा इस मुस्ति चुनोती के बीच हमारे रनवाकुरे देश की सेवा में जजबे के साथ तैयार है हां हमारी इतनी सलाज जरूर है कि आप इस गर्मी में अपना ध्यान रखिए कैमरापासन गुलाम रसूल के साथ लक्षमन रागाओ, 1st India News, वीकानेव